हेलो एवरीवन, ये है class 10th का chapter number 12 area related to circles और इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं इसके questions. इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको सारे फॉर्मूले बताए हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को देखने से पहले वो ज़रूर देख लेना, जिससे कि आपको एटलीस्ट फॉर्मूले पता हो कि कौन-कौन से फॉर्मूले इस चैप्टर में हैं, जिससे आप क्वेश्चन समझ पाओ और आसानी से सॉल्व कर पाओ। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। क्वेश्चन पहला है, the radii of two circles are 13 centimetre and 6 centimetre respectively. Radii क्यों लिखा है? क्योंकि प्लूरल वर्ड है, दो Circle की बात हो रही है, एक से ज़्यादा है। तो दो Circle की जो रेडियस है, यानी कि एक की रेडियस जो है वो है तेरह सेंटीमीटर, थर्टीन सेंटीमीटर, और एक और Circle है जिसकी रेडियस है आपकी 6 सेंटीमीटर। जो मैं लाइन में पढ़ूंगी उसको मैं अपने notes के तरह से बना लूँगी, जिससे मुझे क्वेश्चन समझ में आए। एक बार में पूरा क्वेश्चन पढ़ लोगे तो हो सकता है क्वेश्चन सर के ऊपर से निकल जाए। ठीक है, तो दो सर्कल्स दिए हुए 13 और 6 सेंटीमीटर की रेडियस के साथ, तो मैंने बना लिया। आगे बढ़ते हैं। Find the radius of the circle which has circumference equal to the sum of the circumference of the two circles. ये लाइन बहुत ट्रिकी है, फिर से ध्यान से पढ़ेंगे। आपको निकालना है रेडियस ऑफ द Circle, एक Circle की रेडियस निकालनी है। इन दोनों की तो दी हुई है, तो ऑब्वियसली तीसरा Circle ही होगा, तो उसकी आपको रेडियस निकालनी है which has the circumference equal to the sum of the circumference of these two circle. इन दोनों Circle की जो circumference है, circumference का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, ठीक है, तो इन दोनों की circumference का सम कर दो, इसकी circumference उन दोनों के circumference के सम के बराबर है, ये दिया हुआ है। आपको इसकी रेडियस निकालनी है। तो देखो इक्वेशन यहाँ क्या बन रही है, ध्यान से देखना। इसकी रेडियस को मैं छोटा आर ले लेती हूँ और इसकी रेडियस को मैं कैपिटल आर ले लेती हूँ, ठीक है, और इस तीसरे Circle की रेडियस को हम ले लेते हैं आर डैश, ठीक है, ओके। अब देखो ये है टू पाई आर, इसकी रे-, इसकी जो circumference है वो ये टू पाई आर हुई, इसकी circumference क्या हुई टू पाई और कैपिटल आर किसके बराबर होगी, दोनों की circumference का सम किसकी circumference के बराबर होगा, बड़े वाले Circle की, तो टू पाई आर डैश के बराबर होगा। ठीक है, ये तो मेरी इक्वेशन है। यहाँ से मुझे समझ में आ रहा है टू पाई टू पाई कॉमन है, तो टू पाई को कॉमन ले लेते हैं, आर छोटा आर और ये बड़ा आर बच गया इक्वल्स टू, यहाँ से भी टू पाई आर डैश, तो टू पाई कॉमन है, टू पाई टू पाई दोनों साइड ही है, कैंसिल हो जाएगा, राइट। ये बचेगा R plus R equals to R dash. ये आर कितना दिया हुआ है, 13 दिया हुआ है, ये आर कितना दिया हुआ है, 6 दिया हुआ है। आर डैश हमें निकालना है, तो 13 plus six nineteen equals to R dash. इसका मतलब है जो आपकी नया Circle बना है आर डैश, उसकी रेडियस है 19 सेंटीमीटर। यूनिट ज़रूर लिखना, किसी चीज़ की लेंथ है, यूनिट नहीं लिखोगे मार्क्स कट सकते हैं, राइट। बहुत ही easy क्वेश्चन है, बस आपको ये छोटा सा स्टेप याद रखना है और क्वेश्चन को टुकड़ों में पढ़ना है, पार्ट्स में पढ़ना है। एक बार में पढ़ोगे कंफ्यूज हो, हो सकते हो। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ये क्वेश्चन है आ, पहली बात तो राइटिंग पे मत जाना, थोड़ा जल्दी जल्दी लिखना पड़ता है। So the cost of fencing a circular field at a rate of rupees twenty four per metre is rupees five two eight zero. तो क्या क्या बोल रहा है, फेंसिंग है एक सर्कुलर फील्ड में, यानी एक सर्कुलर फील्ड बना लो, एक जगह बना लो जिसके चारों तरफ फेंस किया गया है। फेंस मतलब किनारी लगाई गई है, बाउंड्रीज लगाई गई है, किस रेट पे, चौबीस रुपये पर मीटर के रेट पे, ठीक है। तो ध्यान से समझना इस बात को। मान लेते हैं जितनी भी हमें नहीं पता ये फेंसिंग की लेंथ कितनी है, कितनी दूर तक है ये फेंसिंग, हमें बस ये दिया हुआ है कि एक मीटर, मान लो ये इतना सा पार्ट एक मीटर है, एक मीटर को फेंस करने में चौबीस रुपये का खर्चा आ रहा है। चौबीस रुपये पर मीटर का मतलब यही है कि एक मीटर में फेंस लगाने का खर्चा जो है चौबीस रुपये है। टोटल खर्चा कितना आया है, फाइव टू एट ज़ीरो। पूरी फेंसिंग कंप्लीट करने में five two eight zero rupees खर्च हुए हैं। तो चौबीस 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 करते करते एक एक मीटर, ऐसे कितने मीटर में हमने Circumference मतलब फेंस लगाया होगा, जो हमारा खर्चा फाइव टू एट ज़ीरो आया है। क्या करेंगे, कुछ नहीं करना। अगर आपको लेंथ निकालनी है ऑफ द फेंस, आप क्या करोगे, फाइव टू एट ज़ीरो को डिवाइड कर दो ट्वेंटी फोर से, you will get the fence. तो ये आप डिवाइड करोगे तो आएगा टू ट्वेंटी मीटर। तो दो सौ बीस मीटर की जो है फेंस है। तो लेंथ ऑफ फेंस का मतलब है आपकी Circumference आपको मिल गई। Circumference यही तो होती है, टू ट्वेंटी मीटर है, राइट। अब आगे क्वेश्चन को पढ़ते हैं। The field is to be ploughed. Ploughed का मतलब होता है खोदना। अब इस फील्ड को, इस सर्कुलर फील्ड को हम खोदना है हमें, ठीक है, इसमें यहाँ पे खुदाई होनी है। At the rate of zero point five zero per metre square, इतने रुपए में आपको इसको खुदवाना है। Find the cost of ploughing the field. ध्यान से देखो एक क्वेश्चन क्या कह रहा है। The field is to be ploughed at a rate of इतना पर मीटर स्क्वायर। अब पर मीटर स्क्वायर का मतलब है अगर मैं यहाँ पे वन बाय वन मीटर का एक बॉक्स बनाती हूँ, ये भी एक मीटर है, ये भी एक मीटर है, तो एक मीटर का स्क्वायर हो गया ये, ठीक है। इतने area को खुदाई करने का जो खर्चा है वो है ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो रुपीज़, ठीक है। तो ऐसे पूरे area को मुझे खुदाई करवाना है पूरे area में, तो उसकी क्या कॉस्ट आएगी वो बताना है। तो एक मीटर की कॉस्ट पता है आपको, पूरे area की कॉस्ट बतानी है, तो उसके लिए area तो पता होना चाहिए। तो area ऑफ Circle कैसे निकालोगे, उसके लिए रेडियस पता होनी चाहिए। अब रेडियस कैसे निकालोगे, हमारे पास यहाँ पे Circumference है, अभी हम पहुँचे हैं Circumference तक, तो Circumference से निकाल लो। Circumference होती है टू पाई आर, Circumference आपको दिया है दो सौ बीस equals to two pi r.
ठीक है, तो यहाँ से ये हो जाएगा एक सौ दस equals to twenty two upon seven into R. ये, ये मैंने टू को उधर भेजा है और डिवाइड किया है, ठीक है। तो one one zero into seven upon twenty two equals to R. कुछ नहीं कर रही हूँ मैं, चीज़ों को इधर उधर भेज रही हूँ, ठीक है। ये बेसिक चीज़ें हैं, ये पता होनी चाहिए। इसको सॉल्व करोगे, पूरा कैंसिल आउट करोगे, you will get thirty five metre. तो आपकी रेडियस जो आ गई वो थर्टी फाइव मीटर्स आ गई है। अब आगे देखो, रेडियस पता चल गई तो area कैसे निकालोगे। Area क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो twenty two upon seven into thirty five into thirty five, cancel कर दो, इसको सबको मल्टीप्लाई करोगे, आपके पास आएगा, um, थ्री फाइव एट ज़ीरो, ठीक है, मीटर स्क्वायर। हमेशा area जो है मीटर स्क्वायर यूनिट में आता है। अब आगे क्या करना है, देखो क्वेश्चन ने पूछा था कि find the cost of ploughing the field, पूरी फील्ड को प्लो करने का कॉस्ट निकालो। हमारे पास area आ गया है, ये area जो है three five eight zero metre square area है। एक मीटर स्क्वायर को प्लो करने का खर्चा आ रहा है zero point five zero rupees, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, you will get the cost, total cost आ जाएगी आपके पास, ठीक है। सो कॉस्ट क्या होगी आपकी, three five eight zero multiplied by zero point five zero. Point में मल्टीप्लिकेशन में कोई भी दिक्कत है तो सारी बेसिक कैलकुलेशन series में वीडियो बनी हुई है, वो जाके देख लो। ये बेसिक चीज़ें नहीं आती अभी समझ लो, नहीं तो टाइम निकल जाएगा, फिर चीज़ें मुश्किल इतनी ज़्यादा हो जाएंगी कि उस टाइम टाइम नहीं होगा सारी बेसिक चीज़ें सीखने का, ठीक है। इनको मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई करके you will get one nine two five as your answer. ये रुपीज़ में आएगा। एक बार क्वेश्चन को फिर से ट्राई करना खुद से, एक बार वीडियो देखो, खुद से ट्राई करो, देखो आ रहा है कि नहीं, कर पा रहे हो कि नहीं। नहीं कर पा रहे हो तो ही इसका सॉल्यूशन देखना, otherwise you can go to the next question. Next question कह रहा है if the area of semi circular field is three zero eight double zero square metre then find the perimeter of the field. तो एक Semi circular field है इस तरह से, इसका जो area दिया हुआ है वो दिया हुआ है three zero eight double zero square metre. आपको इसका पेरीमीटर निकालना है। तो देखो कुछ भी निकालना हो ना, सबसे पहले रेडियस निकालने की कोशिश करो, क्योंकि रेडियस से ही सारे फॉर्मूले बने हुए हैं। तो रेडियस आ गई तो आप कुछ भी निकाल सकते हो। तो ये देखो area दिया है, area से रेडियस कैसे निकालोगे, आपको पता है Semi Circle का area का फॉर्मूला क्या है। Circle के area का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. तो Semi Circle का क्या होगा, उसका आधा कर दो, तो Semi Circle का area क्या हो गया, pi r square upon two, ठीक है। वैल्यूज पुट करते हैं। Semi Circle का area दिया हुआ है three zero eight double zero, pi की वैल्यू नहीं पता अभी, मतलब अभी ये नहीं पुट कर रहे हैं, आर स्क्वायर, आर की भी नहीं पता, और ये टू।
ये टू उधर चला जाएगा। देखो मैं इसलिए थोड़ा सा लंबा मेथड यूज़ कर रही हूँ, मैं डायरेक्टली इधर उधर लिख सकती हूँ चीज़ों को, पाई की वैल्यू मैं पुट कर सकती थी, बट वो डबल डबल डिवीजन आ जाता, ऐसे आ जाता twenty two upon seven into r square upon two. तो बच्चे कुछ ना इनको इसको सॉल्व नहीं कर पाते हैं, समझ नहीं आता उनको ये ऊपर जाएगा कि नीचे, डिनोमिनेटर में लिखें कि न्यूमरेटर में लिखें। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा स्टेप ज़्यादा कर रही हूँ, लेकिन आपको समझ में आएगा कि हो क्या रहा है। तो three zero eight double zero, ये टू को उधर भगा दो, ये डिवीजन में अभी यहाँ पे उधर जाके मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा, तो three zero eight double zero multiplied by two हो जाएगा equals to pi r square, right. इस पाई की वैल्यू अब लिखो यहाँ पे ज़रा, three zero eight double zero into two equals to twenty two upon seven into r square. अब देखो सेवन को उधर भगाओ तो three zero eight double zero into two, seven ऊपर जाएगा और ट्वेंटी टू नीचे आएगा। अब आपको क्लियर रहेगा कि क्या ऊपर लिखना है क्या नीचे लिखना है, ठीक है। अब इसको कैंसिल आउट करो इलेवन से, ये कैंसिल होगा, इलेवन टू ज़ा twenty two, then eight and then zero zero two, twenty eight hundred, right. Twenty eight hundred into seven करोगे you will get one nine six double zero equals to r square, right. अब देखो वन नाइन्टी सिक्स जो है वो किसका स्क्वायर होता है, मुझे पता है वन नाइन्टी सिक्स फोर्टीन का स्क्वायर है और डबल ज़ीरो है तो वन फोर्टी का स्क्वायर होगा ये वन नाइन सिक्स डबल ज़ीरो। तो स्क्वायर स्क्वायर सेम है, आर की क्या वैल्यू हो गई यहाँ पे वन फोर्टी, तो आर यानी कि रेडियस आ गई आपकी वन फोर्टी मीटर्स, ठीक है। अभी तक आंसर नहीं आया, रेडियस आई है। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, find the perimeter of the field, आपको फील्ड का पेरीमीटर निकालना है। तो रेडियस अगर वन फोर्टी है तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, पेरीमीटर का मतलब Circumference लगा लो, Circumference होता है टू पाई आर, ठीक है। अगर ये Semi Circle है तो क्या होता है, उसका पहले तो आधा कर दो और उसमें टू रेडियस प्लस कर दो। ये पिछली वीडियो में देख लेना, फॉर्मूला मैंने बताया हुआ है। ये Circumference का Semi Circle के Circumference का फॉर्मूला है, टू से टू कैंसिल हो जाता है, फॉर्मूला होता है pi r plus two r, ठीक है। नहीं पता वीडियो प्लीज़ देखो। तो ये फॉर्मूला हम डायरेक्ट अप्लाई करेंगे। आपको दिया हुआ है पाई यानी कि twenty two upon seven into radius अभी हमने निकाला one forty plus two into radius फिर से वन फोर्टी, ठीक है। सेवन से कैंसिल होगा twenty, twenty two into twenty करोगे फोर फोर्टी आएगा, ये करोगे multiply you will get two eighty, four forty plus two eighty कितना होगा सेवन ट्वेंटी मीटर्स। ये आपका फाइनल आंसर है। This is the perimeter of the semi circular field. I hope आपको क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे और ये चैप्टर easy लग रहा होगा।
अब हम देखते हैं next question which is the length of a minute hand of a clock is 14 centimetre. तो एक क्लॉक की बात हो रही है, घड़ी बना लेते हैं। उसका जो मिनट हैंड है यानी सबसे बड़ा जो हाथ होता है, सबसे बड़ा जो, अ, निडल होता है वो 14 सेंटीमीटर का है। तो इससे मुझे ये पता चल गया कि ये रेडियस हो सकती है 14 सेंटीमीटर, ठीक है। Find the area swept by the minute hand in 1 minute. <clears throat> एक मिनट में ये कितना आगे बढ़ेगा, कुछ तो आगे बढ़-, बढ़ेगा ही, है ना। एक मिनट हो गया तो थोड़ा सा आगे बढ़ेगा, तो वो जो एंगल है वो और जो area इसके बीच में जो इसने आगे बढ़ा है वो कितना है वो आपको निकालना है, ठीक है। Find the area swept by the minute hand in 1 minute. एक मिनट में कितना area इसने आगे बढ़ा है, कवर किया है। तो कैसे करोगे, देखो आपको मैंने फॉर्मूला वाली वीडियो में बताया था, एक फॉर्मूला होता है जिसमें हम ये एक Sector बन रहा है, देखो ये रेडियस है, ये एक रेडियस हो गई, ये एक रेडियस हो गई, बीच में एंगल है, ये एक Sector बन रहा है। Sector का जो फॉर्मूला था area का वो क्या था, theta upon 360 degree into pi r square, right. तो आप ये थीटा निकाल लोगे, अगर, अगर आपके पास ये एंगल कितना है उसकी वैल्यू आ गई तो डायरेक्ट फॉर्मूले में पुट करना आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब ये एंगल कैसे निकालोगे वो सुनो। आपको पता है पूरा का पूरा Circle जो होता है, कंप्लीट Circle, वो कितने डिग्रीज का होता है, 360 डिग्री। पूरा कंप्लीट Circle 360 डिग्री है। और कितने मिनट होते हैं एक Circle में, 60 मिनट। ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसे करते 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 60 मिनट एक घंटा होता है, यानी कंप्लीट रेवोल्यूशन लेती है, एक Circle लेती है कंप्लीट। तो 360 डिग्री एंगल हो गया, 60 जो है उसके एक तरह से 60 बार में वो एंगल कंप्लीट हुए हैं। तो एक मिनट में कितना एंगल आता होगा, क्या करोगे, थीटा निकालने के लिए आप करोगे 360 डिग्री डिवाइडेड बाय 60, ठीक है, तो आएगा 6 डिग्रीज। इनको कैंसिल करोगे you will get 6 degrees. तो एक मिनट में सिर्फ 6 डिग्री जो है वो, अ, जो निडल है वो चेंज हो रही है, राइट। अब आपके पास Sector का area निकालने के लिए सब कुछ है। थीटा इज 6, 360 नीचे लिखोगे, मल्टीप्लाइड बाय पाई की वैल्यू है 22/7, आर की वैल्यू है आपके पास अभी नहीं है तो नहीं, आर की वैल्यू है, दिया हुआ है भाई 14 सेंटीमीटर, तो 14 मल्टीप्लाइड बाय 14, इसको सॉल्व करो, काटोगे पीटोगे you will get 10.27 centimetre square, ठीक है। बहुत ही easy क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में आपको एक डायग्राम दिया हुआ है, ए ओ बी एक Sector है जिसमें एंगल जो है 45 डिग्रीज है और रेडियस दिया है आपको 28 सेंटीमीटर, और क्वेश्चन में लिखा है find area of arc A B. इसका area नहीं, सॉरी लेंथ होगा ये, Find length of arc A B और area of sector A O B, इसका area निकालना है और आर्क की लेंथ निकालनी है, ठीक है। तो आपको मैंने दोनों के फॉर्मूले बताए हुए हैं। लेंथ ऑफ आर्क क्या होगा, आपका फॉर्मूला होता है theta upon three sixty degree into two pi R, ठीक है। सारी वैल्यूज पुट करो। थीटा का मतलब forty five upon three sixty into two into twenty two upon seven into radius कितना है आपका ट्वेंटी एट। इन सबको काटो पीटो, सॉल्व करो, you will get twenty two centimetres, ठीक है। ये आपकी लेंथ हो गई आर्क की। इसके बाद बोल रहा है Sector का, ए ओ बी Sector का area भी निकालो। तो area ऑफ Sector क्या होगा, theta upon three sixty degree into pi r square. फॉर्मूला याद होने चाहिए। थीटा कितना है forty five upon three sixty degree into pi is twenty two upon seven into fourteen sorry twenty eight into twenty eight, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे, काटोगे पीटोगे, you will get three zero eight centimetre square. बस इतना डायरेक्ट क्वेश्चन था, इतना easy था। इस तरह से प्रैक्टिस करते रहो, बहुत easy चैप्टर है, आसानी से समझ में आ जाएगा, इतना कुछ मुश्किल नहीं है। Thank you guys for watching.